नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको चार सिलाई का बहुत ही खूबसूरत सा sweater का डिज़ाइन बनाने के लिए बताऊंगी। इसे आप किसी भी project में देंगे बहुत खूबसूरत लगेगा। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और पास दी गई घंटी को दबा दीजिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं। आप अपने सिलाई पर अपने sweater के अनुसार फंदा डाल लीजिए। फंदा आप चार के मल्टीप्लस पे डालिए और दो फंदा एक्स्ट्रा डाल दीजिए। फंदा डालने के बाद आप border बना लीजिए। border बनाने के बाद आप ये डिज़ाइन शुरू कीजिए। इस डिज़ाइन को सीधा के तरफ से शुरू करना है। तो सीधा के तरफ से देखिए, पहला फंदा को सीधा से उतार लेंगे। एक फंदा को देखिए इस तरह से स्लिप करेंगे ऐसे। दूस-, फिर दूसरा फंदा पे जो है एक फंदा पे तीन फंदा बनाएंगे। देखिए ऐसे एक फंदा हो गया, थोड़ा सा बड़ा रखेंगे, दो हो गया, फिर इसी में एक फंदा और बनाएंगे, तीन फंदा बना लेंगे। अब इसको गिरा देंगे, दो फंदा सीधा बनाएंगे, एक दो, तो चार फंदा हो गया। देखिए एक फंदा स्लिप किए, एक फंदा पे तीन फंदा और दो फंदा सीधा। इसी चार फंदा को पूरे सिलाई पे रिपीट करना है। तो फिर देखिए ये हमारा एक फूल हो गया। दूसरा फूल देखिए, एक फंदा को उतार लिए, एक फंदा पे तीन फंदा बनाएंगे, एक दो तीन, एक फंदा पे तीन फंदा, फिर दो फंदा सीधा, एक दो, लास्ट के फंदा को सीधा से बना लेंगे। तो देखिए हम यहाँ पूरी सिलाई बना लिए हैं सीधा के तरफ से। अब हम बनाएंगे उल्टा के तरफ से। उल्टा के तरफ से देखिए पहला फंदा को उल्टा से उतार लेंगे, दो फंदा उल्टा बनाएंगे, एक दो, दो फंदा उल्टा। फिर यहाँ पर एक फंदा पे जो तीन फंदा बनाए थे इसको हम ऐसे उतार लेंगे। फिर जो स्लिप किया फंदा है इसको उल्टा बनाएंगे। चार फंदा हो गया, दो फंदा उल्टा, तीन फंदा वाला को उतार लिए, एक फंदा उल्टा। तो यहाँ पे इसी चार फंदा को पूरे सिलाई में रिपीट करना है। तो दूसरा फूल देखिए यहाँ पे दो फंदा उल्टा, तीन फंदा वाला को ऐसे उतार लेना है, इसको बुनना नहीं है, और इस फंदा को उल्टा बनाना है। लास्ट के फंदा को उल्टा से बना लेंगे। तो देखिए हम दूसरा सिलाई उल्टा के तरफ से बना लिए हैं। अब हम बनाएंगे तीसरा सिलाई। तीसरा सिलाई देखिए सीधा के तरफ से पहला फंदा को उतार लिए, एक फंदा को ऐसे स्लिप किए और इस फंदा को जो है तीन फंदा जो बनाए हैं इसको हम पीछे ले जाएंगे और ये दो फंदा को आगे लाएंगे। तो इसको हम पीछे के साइड से ऐसे लाएंगे, दो दो फंदा जो है इसको हम पीछे के साइड से इस सलाई पे चढ़ा लेंगे और इसको उतार करके ऐसे पीछे ले जाएंगे और देखिए इस दो फंदा को सीधा से बनाएंगे, एक दो, दो फंदा को सीधा बना लिए और ये तीन फंदा जो है इसको हम एक फंदा अब करेंगे, ऐसे बीच से एक फंदा करेंगे। देखिए एक फंदा कर लेंगे बीच से। फिर अब देखिए यहाँ पर हमारा चार फंदा हो गया, दो दो चार। इसी चार फंदा को हम पूरे सिलाई में रिपीट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर इस फंदा को हम स्लिप कर लेंगे बिना बुने, इस दो फंदा को इधर लाएंगे तो हम इसको पीछे के साइड से लाएंगे। इसको आप उतार करके भी ला सकते हैं और इसको इस तरह से पीछे ले जाएंगे। दो फंदा को आगे ले आएंगे और इसको सीधा से बनाएंगे, एक दो। और ये तीन फंदा जो है इसको बीच से ऐसे डाल करके बीच से ऐसे तीन फंदा का एक फंदा कर देंगे। देखिए इस तरह लास्ट के फंदा को सीधा से बना लेंगे। तो देखिए यहाँ पर तीसरा सिलाई बना लिए हैं, चौथा सिलाई उल्टा के तरफ से। चौथा सिलाई देखिए पहला फंदा को उल्टा से उतार लेंगे और इस बार चौथा सिलाई में हम सभी फंदा को उल्टा से बनाएंगे। पूरी सिलाई उल्टा हो जाएगा हमारा इस बार। तो देखिए यहाँ पर हम पूरी सिलाई बना लिए हैं और हमारा ये डिजाइन भी बन करके कंप्लीट हो गया है। बस इसी चार सिलाई को आपको पूरे sweater में रिपीट करते जाना है। तो हम थोड़ा सा आपको रिपीट करके दिखाते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम थोड़ा सा रिपीट कर लिए हैं और पूरे sweater में आपको इस तरह डिजाइन दिखेगा। तो दोस्तों आपको मेरा ये sweater का डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट करके बताएं। अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन पसंद आया हो तो लाइक करें और ढेर सारा शेयर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.